दिवाली का त्योहार आने वाला है हर कोई अपने घर और आफिस को खूबसूरत तरीके से सजाता है दिवाली में घर को खूबसूरत बनाने के लिए फूलों और लाइटों का प्रयोग किया जाता है इनी में से एक और चीज़ है जिसके बिना दिवाली का पर्व अधूरा माना जाता है वो है रंगोली बनाना रंगोली बनाने की प्रथा साल दर साल चलती आ रही है कोई भी मांगली काम हूँ या फिर शुब काम हर एक पर्व में रंगोली बनाना सबसे ज़ादा शुब माना जाता है रंगोली एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ है रंगों के जरीए भावो को दर्शाना रंगोली क्यों बनाई जाती है यह सवाल आपके मन में होगा तो चलिए जानते हैं मान्यताओं के अनुसार भगवान राम लंका पर विजय प्राप्त करने के बाद 14 साल के वनवास के बाद अयोध्या लोटे थे तो लोगों ने उनके आने की खुशी में पूरे घर की साफ सफाई करके घर के आंगन और योध्या के मुखियद्वार पर रंगोली बनाई थी जिसके बाद रंगोली बनाने की परंपरा शुरू हुई साथ ही माना जाता है कि दिपावली के दिन मालक्ष्मी हर घर जाती है अगर आप मोर वाली रंगोली बनाना चाहते हैं तो एक बार डालिए इस वीडियो पर नज़र अगर आप गोल रंगोली के शुकीन है तो एक नज़र इस पर भी कर दो एक बार आप गो एक खाए प्रेश हो एक ठापकिन आपकिन आपकिन है अगर आपको छोटे छोटे फूल बनाना बसंद है तो यह देखिए जो जो मुझे प्राफ जय जय कर्फ जय कर्फ अगर आपके पास जादा समय नहीं है और आप एक छोटी सी पर सुन्दर रंगोली बनाना चाहते हैं तो एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखिए बॉक्षी आपके परिगान के लिए मेगटना चाहते हैं तो करीगे सामीडोली बनाना चाहते हैं तो एक वीडियो को किरें में तो एक अखिए यादाल आपके कर दो कर दो कर दो तो इस साल दिवाली पे रंगोली को बनाए और दिवाली का जश्ट मनाए और भी ऐसी वीडियो के लिए जुड़ रहें पंजी आपके सरी के साथ